आप जानते हैं कि थोड़ी सी सुगबुगाहट सुगबुगाहट शुरू हुई है। यूपी कांस्टेबल छब्बीस हज़ार नई वैकेंसी। और आप सब लोगों की बहुत ज़्यादा कमेंट थी एज को लेकर, क्योंकि जो जनरल की एज है वो अठारह से बाईस साल है। पिछली वाली जो भर्ती थी उनचास पाँच सौ अड़सठ, उसमें एक साल का रिलैक्सेशन था, लेकिन उसमें लिख रखा था केवल इसी भर्ती के लिए। तो इसका मतलब इस बार भी अठारह से बाईस होगी। ज़्यादा से ज़्यादा रिलैक्सेशन हुआ तो एक साल का जिसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि भर्ती लास्ट आई थी 2018 में, तीन साल हो चुके। भाई इन्हीं दिनों में तो भर्ती आई थी अक्टूबर नवंबर में, उनचास पाँच सौ अड़सठ। तो कहने का अर्थ यह है, अगर एक जुलाई 2018 से काउंट करें तो तीन साल हो गए। तीन साल में कुछ तो बच्चों को छूट मिलनी चाहिए। अब अगर आ जाते हैं फॉर्म तो उसके बाद में छूट मिलना हो जाता बहुत मुश्किल। उससे पहले हमारे पास जितनी कोशिश हो सकती है वो कोशिश कर लेते हैं। इसमें तीन तरीके की कोशिश है। एक ट्विटर कैंपेन के माध्यम से, एक ट्विटर कैंपेन के माध्यम से आप चाहें तो अपनी कोशिश कर सकते हैं। दूसरा, आप पत्र भेजकर, और तीसरा साथी जो गवर्नमेंट का योगी सरकार का पोर्टल है, जिस पर आप अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इन तीनों के माध्यम से कोशिश करेंगे तो शायद कुछ चेंज हो पाए। तो ये थोड़ा सा सोचा है, अभी से शुरू हो जाओ। अभी दस बज के पचास मिनट है, ग्यारह बजे से शुरू हो जाओ, बाद का मत देखो, फिर एक दिन तय कर लेंगे। बाकी और भी यूट्यूबर जो साथी होंगे वो भी बनाएँगे, तो फिर एक दोबारा से फिर एक बड़ी कैंपेन रख लेंगे। लेकिन अभी जैसे भी सुन रहे हो शुरू हो जाओ, जितने ट्वीट कर सको कर लेना अगर अपनी एज बढ़वाना चाहते हो। तो इसका रखना यूपी और यहाँ पे रखना अंडरस्कोर, फिर पुलिस, यूपी police constable, मतलब पक्का पूरा पता चल जाए आप चाहते क्या हो। Constable 2021 age relaxation, age relaxation, relaxation, ये वाला टैग रखना, UP police constable 2021 age relaxation, जैसा है ऐसा ही रखना इसको, UP police constable age relaxation. और justice for general candidates, justice for general candidates, justice for general candidates, क्योंकि ये जो दिक्कत है जनरल कैंडिडेट्स के साथ है, बाकी ओबीसी एससी एसटी को तो पांच पांच साल का आरक्षण मिल रहा है, तो उनकी तो 18 से 27 है, लेकिन जनरल कैंडिडेट्स के 18 के से 22 होने के कारण आप लोगों को दिक्कत होगी। इसके बाद में जो आप लोग वहाँ पर एट द रेट हैशटैग क्या हो जाता है, आप कहना क्या चाहते हो, एट द रेट आप ये बात किस तक पहुंचाना चाहते हो, तो माई योगी आदित्यनाथ करके जब आप डालोगे तो माई योगी आदित्यनाथ करके ये एक पोर्टल हो जाएगा। मतलब ये एट द रेट एक ट्विटर की जगह है, ऐसा समझ सकते हो, ट्विटर का एड्रेस है ये। ये सारे ट्वीट मुख्यमंत्री जी के पास पहुँचेंगे। एक हो जाता है यूवीजीओवीटी, इस पर एक इनके तो एडवाइजर है Shalabh Mani Tripathi, S H A L A B H. मैं चाहता हूं ऐसे लोग हैं ना, क्या चल रहा है सब कुछ बता देते हैं मुख्यमंत्री को कि जी आपको इस तरह से करने की जरूरत है। और मुझे टैग करना चाहें तो Kumar Vivek K M R V I V E K one four. ज्यादा नहीं करना हमें, हमें क्या करना है कि UP police constable 2021 age relaxation, ये ट्विटर के माध्यम से आपके पास गवर्नमेंट का नेट पर डालोगे पता मिल जाएगा। चाहे तो योगी जी को पत्र लिख सकते हैं और उनके पोर्टल पे जाकर भी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। याद रखिएगा कि आप अकेले अकेले सब कुछ करोगे कुछ नहीं होगा, जब आप मिलकर करोगे तो चुनाव का समय है, क्या पता जनरल कैंडिडेट्स को लुभाने के लिए सरकार छूट दे दे, इनके हाथ में है, ये चाहे तो एक साल की छूट दे सकते हैं, दो की दे सकते हैं, तीन की दे सकते हैं, चार की दे सकते हैं, दस साल की दे सकते हैं, ये सब गवर्नमेंट के हाथ में है। चाहे तो एक दिन की छूट ना दें, लेकिन आप लोगों को सामूहिक प्रयास करने होंगे, आपको सामूहिक रूप से कुछ तो मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि भाई ट्वीट दूसरा कर दे, एज में मुझे भी छूट मिल जाए, ये बहुत मुश्किल है। कुछ नहीं करना, ट्विटर खोलो, यूपी अंडरस्कोर है ये, एक तो हाइफन, हाइफन की बात नहीं कर रहा मैं, अंडरस्कोर की बात कर रहा हूं, कोई गैप मत देना। UP underscore police underscore constable underscore 2021 underscore age relaxation. अब इसमें स्पेलिंग देख लेना, यही वाली रखना अभी तो। Justice for general candidates at my Yogi Adityanath at UP government at Shalabhmani Tripathi, और चाहो तो मुझे भी टैग कर देना। अगर थोड़ी बहुत आप लोगों ने कोशिश की तो शायद ये कामयाब हो जाएगी। और अंकित पांडे तेरे जैसे ना मूर्ख रह जाएंगे, समझा ना, तू कभी भी जिंदगी में ना तेरे जैसे मूर्ख रह जाएंगे। यूपीएसआई में क्या सपोर्ट नहीं करी ना, तेरा दिल निकाल के नहीं दे सकता। जो आज बोल रहा है ना तू, ये सपोर्ट की वजह से ही है, निकल बहुत स्पीड से, समझा ना। तेरे जैसे जिंदगी में कभी किसी इंसान को अच्छा नहीं कर सकते। तो कहने का अर्थ क्या है कि 18 से 25 करवा लो, 26 जितनी तुम्हारी मर्जी हो करवा लो, 3 साल की छूट करवा लो, 22 से 3 25, लेकिन वो छूट तभी होगी जब आप लोग कोशिश करोगे। बिना कोशिश के सरकार के आगे कुछ नहीं होने वाला। कितने ट्वीट करे जाओ, तुम सपोर्ट नहीं कर रहे, तुम सपोर्ट नहीं कर रहे, वो सपोर्ट नहीं कर रहा, वो सपोर्ट नहीं कर रहा, उससे कोई फर्क नहीं होने वाला। फर्क तभी पड़ेगा जब तुम स्वयं चाहोगे। कहते ना अपने मरे ही स्वर्ग दिखता है, तो भाई तुम्हें खुद के लिए तो मेहनत करनी पड़ेगी। ट्वीट, पत्र, जो भी तुमसे हो पाए वो सब कुछ करना पड़ेगा। हमसे बस यही था, क्योंकि हमारा लोकस स्टैंड ही नहीं है, आपके साथ आपके नाम के तौर पर खड़े हो सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपकी जगह जाके, और ऐसा नहीं कोशिश नहीं की, 100 किलोमीटर भरी गर्मी में पैदल चला पागलों की तरह, ये कह रहा है ना सपोर्ट नहीं की, तो तेरे लिए कोई कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि तू जन्म से ही गोबर है। बुद्धि है ना यानी है तेरी बुद्धि तेरी पैरों में, क्योंकि तुझे किसी व्यक्ति की दिखेगी नहीं।
जब करा तब कहा कि अपने लिए कर रहा कर रहा हूँ तो अपने लिए किया। कम से कम तेरे बस की होता तो चलता तो तू दस किलोमीटर चल जाए गर्मियों के दिनों में, ना तेरी रहट निकल जाए, लूज मोशन हो जाए तो जाए, निबट जाएगा। लेकिन चले सौ किलोमीटर भरी धूप में, कोशिश की तुम लोगों के लिए, लेकिन अब क्या करें? अब ऐसे थोड़ी ना कि भाई जेल की चक्की पीसेगा कोई व्यक्ति को, तब भी वो बुरा रहेगा। ओ बना था क्रांतिकारी, देखो जाओ जेल की चक्की पीस रहा है। तो यहाँ हर तरीके के लोग हैं, अच्छे बुरे, ईच एंड एवरी वन। तुम क्या कर रहे हो? तुम अपने जमीर से अच्छे हो, एकदम खड़े रहो शेर की तरह। क्योंकि जब वो कहते हैं ना हाथी चलता है तो कुत्ते तो भौंकेंगे ही, उनकी आदत है, बौखलाएँगे वो लोग, क्योंकि उनके बस का नहीं है। तुम अगर सही हो, सही चीज के लिए डटे रहो। चलो तो अपनी तरफ से हमने कोशिश कर दी है, बाकी आपको कामयाब बनाना ना बनाना। हाइट में रिलैक्सेशन नहीं मिलता, ये सिर्फ एज में रिलैक्सेशन मिल सकता है। अब ये मत कहो कि अब तुम कहने लगो जी हमें तो सीधा इतना रिलैक्सेशन दे दो, सीधा एसपी बना दो, आईपीएस बना दो, रिलैक्सेशन दे दो। ये नहीं, ये न्याय के तौर पर है रिलैक्सेशन, क्योंकि तीन साल में भर्ती नहीं आई, 2018 अक्टूबर नवंबर में भर्ती आई, उसके बाद में भर्ती नहीं आई, तो तीन साल हो गई, तो इनको तीन साल में भर्ती नहीं आई, उसका रिलैक्सेशन मिलना चाहिए। ये न्याय है, अन्याय के तौर पर नहीं मांग रहे। समझे मेरी बात? आप जो कह रहे हो हाइट और ये कीजिए अंकों में भी छूट दे दो, पेपर मत लो, सीधा ज्वाइनिंग दे दो, ऐसा नहीं हो सकता, वो अन्याय है। यहाँ पर आप अपना हक मांग रहे हो, लॉजिक है, क्योंकि तीन साल भर्ती नहीं आई, ये आप जबरदस्ती शर्त डाल नहीं रहे सरकार पे, अपने खातों में पैसे तो मंगा नहीं रहे कि जी हमारे खाते में पांच पांच लाख रुपए डाल दो। ये तो आपका हक है, क्योंकि 2018 से भर्ती नहीं आई, तो हक की चीज तो आपको मिलेगी, सरकार देगी।